साहस सरुका पंचायद सदसे पर हमला हमला वरो ने कार की तोड़े सीशे हर्दोई में अधेड की बीच सड़क पर पिटाई महिला के साथ अश्लीलता करने का लगा आरो काजियाबाद में पुलिस ने डगैती का क्या खुलासा चार अभ्यूत्तों को पुलिस ने क्या गिरफतार नमस्कार मैं हूँ इशा भारगव और आप देख रहे हैं प्राइम उतर प्रदेश तो शुरुआत करते हैं उतर प्रदेश की बड़ी खबरों के साथ लखनव में शेहरी छेतरों में नागरिक सुवधाओं की समस्याओं के जल से जल निस्तारण के लिए लखनव विकास प्राधी करण गोमती नगर में नागरिक सुवधा दिवस कारिकरम का आयुजन किया गया इस कारिकरम में जनता की समस्याओं को सुनने के लिए जिला प्रसाशन की तरफ से विकास प्राधी करण नगर निगम लोक निर्मान विभाग जल संस्थान के कई अधिकारी मौजूद रहे नागरिक सुवधा दिवस के अफसर पर मंडला युक्त डॉक्टर रोशन जेकब जलादिकारी सूरिपाल गंगवार ने जनता की समस्याओं सुनी कोट में जो केस चल रहा है उसमें अनावश्यक उसको उलजिना पड़ रहा है अगर वो आपसी सहमती से या विभागी कोडिनेशन से उसको भी निस्तारित किया जा सके इसके लिए लोक अदालतें भी होती हैं हम लोग लोक अदालतों में भी ये प्रियास करते हैं कि ऐसे केसिज जिनको कि आपसी सहमती से या सूजबूज से जिनको निस्तारित किया जा सकता है बहुत बड़े केसिज नहीं हैं पैटी केसिज होते हैं तो उनको अदालतों पर बोज़ कम हो सके इस प्रियोजन से लोक अदालतों का आयोजन भी हर तीन महीने में होता है और उसकी तैयारियों के लिए भी हम लोगों को कन्विंस करते हैं, उनको जागरू करते हैं कि जो पैठी केसेज हैं, जो कमपाउंडेवल ओफेंसेज हैं, उनको हम आपसी समझभूस से निस्तारित करा सकते हैं आज लखनो में नागरिक सुविधा दिवस के प्लक्ष में लखनो विकास प्राधिकरण के बैठक सभागार में यहां पर लखनो की मंदलायू तरोसन जैकप और जिला दिकारी सुरिपार गंगवार की तरब से एक नागरिक सुविधा दिवस का आईजिन किया गया है और यहां पर सभी डिपार्टमेंट के अधिकारी मौजूद हैं यहां पर जो भी नागरिकों की समस्या हैं वो अपनी समस्याओं को ले करके आ रहे हैं लगभग यहां पर दस डिपार्टमेंट को बैठाया गया है यहां पर नगर निगम और गिजली विभाग का लेशा का यातायात की विवस्थाये और जो भी विभाग है उन सभी विभागों के अधिकारियों को यहां पर बैठा करके और नागिरिकों से वो समस्याइं सुनी जेन लेकरी यहां पर बैठे हुए हैं और दरी नागरिकों के समस्या रहे हैं जिनकी जो समस्या को सुना जा रहा है यहांस सभी डिपार्टमेंट के अधिकारी मौज Kr sector हैं ज़िए में व yapmış अपर मोगे मोजूद हैं यहां लगभग लगभग में आधाद में लखनों में व कि अपपने समस्या लेकर केarner से ही पिनों की कि रिगे की आधिस्जिया जा रहा है। बता रहा है कि abis थरीक है दो किसा समस्या अब बात करेंगे कि आप अपनी समस्याइ करने करेंед तो इस तरीके से जिला पुर्जासन ने जो यह काम किया है वो कहीं नहीं काभिले तारीफ है तो अभी मौके पर हम दिखाना चाहेंगे वर कबने के दिखाए कि वहां पर लखनों के जिला दिकारी और मंदला युक तुरोसंजेकप और लखनों दिकार्टिकारन के सच्छीय पमन गंगवार बैठिव हैं जो भी समस्चा यहां पर आ रही है उनका तुरित यहां पर क्यारवाई करने के अच्छासन भी दिया जा रहा है और लखनों की मनदला युक लगातार इस पर नजर बनाय हुए हैं तो इस तरीके से चाहे हो लखनों विकास प्राजगरन की सभागार में लगातार यहां पर लोगों का आने का सिलसला चलहा है और जैसा कि यहां पर जो इनागरिक सुविधार जिवस का आईजन किया जा रहा है यह हर महीनी की आखरी मंगलवार को होगा दो सुबा दस बजे से दो बजे तक यह समस्चाय सुनी जाएंगी और उनका पर निस्तारंट किया जाएगा तेमरामन विजे के साथ रिटे सुबास्तो प्राइंटीवी लख लोगा रामपुर में उपचुनाव में पूर्व सवानेता आजम खान का भावुक बयान सामने आया है आजम खान ने अपने एक बयान में कहा कि मेरी मौत चाहे तो सर्ब मा हमारी क्या फंथ मारी इस वाना चाहिए पएघाट पर उपीन उफ्दिय क्यूप कि बताओ हमारा क्यों हैं स्सार्कार क्यों तुश्षवन कर दो गया, बता हो मुचे क्यों जहर दिया गया। दो दिन तक करोना के भयानत मरीज को जेर के बाद क्यों नहीं जाने दिया गया। ताके मैं मर जाओं। क्यों आएधि आपने मेरे साथ ऐसा। मैंने तो तुम्हारे लिए एक ऐसा शांदार अस्पतार बनाया था। कानपूर में विदायक इर्फान सोलंकी पर एक और मुकतमा दर्ज हुआ है आपको बता दे कि पुलिस ने बचने के लिए विदायक ने अपना नाम तक बदल डाला इर्फान ने फरजी आईडी बना कर हवाई यात्रा भी की फोटो अपनी नाम पता किसी और का इस्तमाल किया पुलिस ने बगोड़े विदायक के खिलाफ मुकदमा दर्च कर लिया है इससे पहले भी पुलिस ने उसकी चचेरी बहन को हिरासत में लिया था उसकी चचेरी बहन से लगातार पूस्ता जारी है आपको बता दे कि विदायक को भगाने में मदद करने वाले च्छे लोगों को पुलिस ने हिरासत में लेकर पूछताच करी है जब आपको बाइब लगातार पीछे पड़े हैं लोगों को आपको लोगों को आपको दोली थाने में एक सो अन्ठानवे बते दो हजार बाइस मुकदमा दर्ज किया है जिस मुकदमे में आई पीसी की धारा दो सो बारा चार सो उननेश, शार सो बीश, शार सो शंड़, शार सो आपको एक सो बीश की लगाई गई है जब कानपूर पुलिस जाजमव केस के सिलसले में भारत के विविन्द शहरों में जैसे की सूचना हमारे पार सुप्रब्द हो रही थी, अनुशन धान चलाने के लिए, तलाशी अभियान चलाने के लिए और नहम डैक्यूज को आरेस्ट करने के लिए अभियान चला रही उस समय कानपूर पुलिस के संग्यान में दिल्ली की टीम और मुंबई की टीम के समक्ष एक नया अपराज कारिक होता हुआ प्रदर्शित जिसे विवेचना के क्रम में कानपूर पुलिस के दिल्ली और मुंबई की टीम ने अपने विवेचना में शामिल किया और सह विवे पूरी घटना की जानकारी पुलिस को दे दी गई है जिसके बाद पुलिस दस लोगों को हिरासत में लेकर पूछताच कर रही है हम लोग साधी से आरेते गोमतियान माधोगन से तो चौराहे के पास में जो नट लोग रहते हैं उनके वहां साधीवादी की काफी मनलब होती तो लेट साइड में गाड़ियां खड़ी इधर भीड भारती काफी तो मैंने डाइवर से कहा भैया अराम से निकाला फिर इसने ज जो है कसकिन इसके पर वायर किया तो सीजा फुल गिया अपर इसको मार्णा पीटना चालू कर दिये स्रीमति पूजा देभी जो कछवना दुती से जिला पंचाज सदस हैं और गौशगण की रहने वाली हैं एक साधी समारों में माधोगण जाए थी यहां समलित होने के बाद वापस जा रहे थी गौशगण रास्ते पेक बारात निकल लहे थी उसके लोगों से कुछ इनकी कहा सुनी होई इसके बाद उन लोगों ने इनके ड्राइवर के साथ गाली गलोग इसकी मारपीट की तक इनकी गाली को तोड़ दिया है पुलिस को सूचना मिली है इसमें जो भी सामिल लोग है दस ग्यारा लोग उनको पुलिस से नहिरासत मिली है उनसे पुछ ताज की जा रही है जो भी तहरीर मिलेगी उसके आधार पर आप से विद्धिक कर रही की जाएगी गाजियाबाद में बीते दिनों गुपता मेटल्स में हुई डकैती का पुलिस ने खुलासा किया है आपको बता दे कि मुटबेड में वंचे चल रहे चार अभ्यूकतों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है वहीं एक हैड कॉंस्टेबल जवावी मुटबेड फाइरिंग में घायल हो गया पुलिस ने चारो अभ्यूकतों के पास से लाखों की कीमत का सामान भी बरामत किया है ये खुलासा छेतरा दिकारी ने प्रेस कॉन्फरेंस कर किया एक डपिंग ग्राउंड है वहाँ पर माल के साथ में बैठे बुड़ है और ये फिराप में थे किस माल को कहीं ठेकाने लगाया जाएं ताकि बिलगा तार पुलिस इनका पीछा कर लिए तो पुलिस तारा जब इनके ठेकाने का बेरेंड डाली गई तो वहाँ से दो वेक् से चोड़ी की मोटर साइकल साथ में नजाई असलम पुछ कार्फूस एवम एक टोरी की मोटर साइकल बरामत हो ये हत्यार बन डगैती की घटना थी जिसमें पुलिस का बहुत ही अच्छा रोल रहा है पुलिस ने बहुत ही तुरंत कारवाई करी है और जहातर लोग उसके काफी माल बरामद हो गया है जैसा में रोको बताया गया है पुलिस अपनी कारवाई कर रही है उन्होंने कहा कि चीन से मुकाबले के लिए हमें जनसंख्या नियंतरित करनी होगी देश में जनसंख्या नियंतरन कानून लागू करना होगा और जनसंख्या के लिहास से हमारे पास प्राकृतिक संसाधर भी कम है देश में सभी वर्गों धर्मों के लोगों पर जनसंख्य कानून लागू करने की बात कही है जो इस कानून को नहीं मानेगा उसे मता अधिकार को खतम कर देना चाहिए इसके साथ ही उन्होंने कहा कि पीए मोदी पर कॉंग्रिस अध्यक्ष मलिका अर्जुन खड़गे ने जो टिपड़ी की है अपमान जनक शब्द बोलने वालों को गुजरात की जिन्ता माफ नहीं करेगी शौभागि से उत्तर परदेश में योगी जी की सरकार है और केंदर में मोदी जी की सरकार है और आज जिस कश्मीर की चर्चा मनोश इन्हा की चर्चा की आतंक को आतंकी को आतंक वाद को अब धीरे धीरे घरों में ढखेल करके बंद करने का काम किया और जहां तक मुहम्दाबाद में आज सर्धांजली शवा का शवाल है अप राधी को सजा मिलेगी दुनिया की कोई ताकत नहीं क्योंकि जोगी का राज है यह कोई अखलेश जादव का राज नहीं है जो अप राधियों को संद्चनली नहीं खबर चंदौली के पंडित दीन दयाल उप्याद धाय नगर से है जहां बिजली विभाग के करमचारियों ने मशाल जुलूस निकाला और अपनी 15 सूत्री मांगे रखी करमचारियों की मांग है कि पुरानी पेंशन बहाल कर बिजली विभाग का निजी करण ना किया जाए इसके साथ ही और कई मांग की बात कहीं करमचारियों ने कहा कि यदि हमारी मांगे पूरी नहीं होंगी तो हम लोग आगे और भी अंदोलन करेंगे आज संगर सिमेथी के आवाहन पर केंद्रिये पर हम लोग मांग बज़े से दिवीजन से केंड से मसाल जूलूस उठाके और गंजी परसाथी राहे पर जांके समाप्त करेंगे यह हमारे केंद्रिय कमिठी का जो है आवाहन के उपर आज हम यह कर रहे है अगर हमारी सरकार इस तरह से हमारे करमचारियों से अगर्चे वार्चा करके अगर कोई जुड़ाय निकालती है तब तो हम लोग अपना धरना स्राप्त करेंगे और नहीं तो यह धरना कांटिल्यूट चलता रहेगा जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं हो खबर औरये से है जहां इक यूवक अग्याथ परिस्तितियों में ग्राम पंचायत भवन के पंके से लटकता मिला ग्रामीडों ने घटना की जानकारी पुलिस और यूवक के परिजनों को दी यूवक के मुरत होने की सूचना पर परिजनों और ग्रामीडों में कोहराम मच गया डिप्टी स्पी के निर्टत्व में शवकी वीडियो ग्राफी करा पुस्ट मार्टम के लिए भेज दिया गया है और पूरे घटना की उच इसतरी जाच के आदेश जारी किये गए है जब खिर्की भोली गई तोड़ी गई तोड़ी गई तो इसमें लिखाई दिया रस से तब अल्ला कुल्ला मच आगा जो आज रात में फांसी लगा के अंदर आत्यकली जिसमें हम लोग तकाल संग्यान लेते हैं लेते हैं लोग पहुंचे और दर्वाजा जो अंदर से बनता उसको बड़ी मुसके से दोड़ जो अंदर खोला गया और सव पंकी से लटका हुआ था विडियोग्राफी करते हुए अम्रोजर सो को निचे हुशा है और तकाल जो एक अधेड की बीच सड़क पर जमकर धुनाई हो गई अधेड पर आरोप है कि उसने रहा चलते एक महिला के साथ अशलीलता की जिसके बाद महिला के साथ मौजूद एक यूवक ने सड़क पर ह उसकी जमकर पिटाई शुरू कर दी आपको बता दे कि देखते ही देखते लोगों की महाँ पर भीड जमा हो गई वहीं अधेड के माफी मांगने के बाद उसको छोड़ दिया गया खबर सुल्तानपुर से है जहां उज्जा निग्मों की लापरवाही के विरोध में बिजली करमियों ने अनिश्चित कालीन कारिब भहिशकार किया बिजली करमचारियों ने शाम पांच बजे पूरे प्रदेश में मशाल जुलूस निकाल अपना विरोध दर्च कराया विद्ध करमचारी संयुक्त संगर समिती के पदाधिकारी मनोज यादव ने भहिशकार के प्रथम चरण में 33 केवी विद्ध उपकेद्र समेत कई बिजली विभाग में कामकाज जारी रखक जिससे आम जंता को परशानी का सामना ना करना पड़े बिजली करमचारियों ने बताया कि 30 नवंबर को भी विरोध प्रदर्शन जारी रहेगा विद्ध करमचारी संयुक्त संगर समिती द्वारा अपने 15 सूत्री मांगे प्रबंदन के समक्ष रखी गई थी और 27 अक्टूबर से हमारा विरोध कारिकरम प्रती दिन ध्याना कर्शन की तरह हम लोगों ने उसको किया शुरुआत में हमने एक घंटे की अपनी विरोध सभाए की प्रती दिन प्रतेग जनपर में एक घंटे की विरोध सभा होती थी जिससे की प्रबंदन की तरफ हमने अपना ध्याना कर्शन कराना चाहा कि हमारी ये मांगे हैं 15 सुत्री मांगे हैं जिनमें प्रमुपत प्रबंदन का स्विच्चाचारी रवया यानि वो किसी नियम पे न चलके केवल और केवल जो उनकी इच्छा होती है वो करना चाहते हैं वो इसकी अलावा मेमोरेंडम और पार्टिकल के तहट प्रबंदन देशक और चेयरमेन के पत पर जो भी नियुक्त होगा वो पर्टिकुलर एक सेलेक्शन प्रोसीजर से आएगा ना कि मनलब किसी के दोरा एक पॉइंट होके आएगा तो फिर हमारी मांग है कि वो जो इस समय हमारे चेयरमेन साहब हैं और विविन डिसकॉमों में जो भी हमारे एमडी तैनात हैं वो सारे अवैद हैं उनको ततकाल हटाया जाए और फिर एक सेलेक्शन प्रोसीजर के तहट उनकी तैनाती की जाए शावस्ती की दो दिवसी दौरे पर पहुँचे सदसी पुर्वान्चल विकास वोड बौध अर्विन सिंग् पटेल ने नवनिर्मित सामुदाईक स्वास केंदर और प्रात्मिक स्वास केंदर लक्षमन पुर बजार का बारीकी से निरिक्शन किया सामुदाइक स्वास केंद्र में बने सभी कक्षों का निरिक्षन किया साथ ही पीएच सी पर तैनात अधिक्षक को निर्देश दिया कि अस्पताल में आए मरीजों को सरकार द्वारा दी जाने वाली सुविधाएं पर पारदर्शिता के साथ मुया कराई जाए ताकि मरीजों को इलाज के लिए इधर उधर भटकना ना पड़े पुर्वांचल विकास बोर्ड सदसे ने CHC और PHC में साफ सफाई रखने के भी निर्देश जारी किये खबर लखनाउ से है जा नगर विकास मंदरी एके शर्मा ने वर्चुली 10 जिलों को 10 निकायों में करीब 51 करोड रुपे की लागत से 243 विकास कारियों का लोकारपन और सलन्यास किया छे जिलों के प्रधान मंतरी आवास योजना के 8168 लाभाटियों को आवास की चाबी भी प्रतीक स्वरूप सौपी आधिसाशी आधिकारियों को विकासकारियों को जल्द पूर्ण कराने के दिर्देश भी दिये कारिकरम में उपस्थित जनप्रतिन इदियों सांसत विधायक और गणमान नागरिकों का धन्यवाद भी किया साथ ही देंगू मलेरिया चिकनगुनिया से बचाव के लिए एंटी लार्वा छड़काव कराने का विशेश निर्देश भी जारी किया प्राइम उत्तर प्रदेश में बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं